हाई गाईस वेलकम टू माई विमला देवी यूट्योब चैनल आज हम आपको बताएंगे सपने में सफेद कपड़े पहने हुए कोई व्यक्ति को देखना या फिर सफेद चादर देखना इसका क्या मतलब होता है देखे सपने का संसार बहुत बड़ा होता है सपनों की दुनिया बहुत बड़ी होती है ना जाने हमें ना चाहते हुए भी हमें सोने के बाद कितने बड़े बड़े सपने दिखाई दे जाते हैं और कुछ सपने ऐसे होते हैं जो जागने के बाद भी हमें याद आते रहते है और हम उनकी मिनिंग जो है जानना चाते हैं उसका मतलब जानना चाते है कि क्यूं हमें ये सपना दिखाई दिया है और क्या हमें ये संकेत करना चाता है सपना तो चलिए आज हम आपको जानकारी देते हैं सपने में सफीद कपड़े पहने हुए यदि आपको कोई दिखाई देता है तो इसका क्या मतलब है सबसे पहले यदि अभी तक आपने इस चैनल को सबस्क्राइब ना किया हो तो प्लीज इस चैनल को सबस्क्राइब कर लीजेगा ताकि आने वाला हर वीडियो आपको सबसे पहले मिले और आप comment box में आपका कोई भी सपना है कोई भी dream है जिसका meaning आप चाहनना चाहते है वो please comment box में आप लिख सकते हैं उसका meaning मैं आपको बताऊंगे यदि कोई लड़की नभियूती आपको सफेद कपड़े में पहने हुए सफेद कपड़े पहने हुए, सफेद dress पहने हुए, सफेद leहंगा पहने हुए आपको दिखाई देती है कि आपके घर में आई है तो ये आपको संकेत करती है कि आने वाले टाइम में आपकी marriage हो सकती है और आपको कहीं से पैसा मिल सकता है या कोई तरक्की, कारोबार में तरक्की आपके होने वाली है किन्तो यदि आप देखते हैं कि सपने में आपको दिखाई दे कि कोई आदमी, कोई व्यक्ती, अंजान व्यक्ती आपको सफेद कपड़े पहने हुए दिखे, वो आपके घर में गुसे और उसे देखकर आप डर जाए सपने में, भैबीत हो जाए तो इसका मतलब है कि आपके पितर है वो आपसे खुष नहीं है आपको संकेत कर रहे है, आप सपने में आकर कि बता रही है कि वो आप से खुस नहीं है, आप हमावस के दिन जो है अन का और सफेद वस्तर का दान करें, इससे आपको शांती मिलेगी और ऐसे सपनों से चुटकारा मिलेगा, सपने में यदि कोई व्यक्ति आपको सफेद कपड़े पहने दिखे, तो ये एक अफसकुन माना जाता है, अस आप खुद देखते हैं कि आपने सफेद चादर ओड़ी हुई है, तो यह बदनामी को दर्शाता है, ऐसा सपना संकेत करता है कि आने वाले कुछ समय में आपके मान सम्मान को लेकर आपको ठेज पहुँच सकती है, या कहीं से आपको सरमिंदगी महसूस हो सकती है ऐसा सपन देखने से, यदि आपको ऐसा सपन दिखाई देता है, तो दिखने के बाद, जागने के बाद आप गाहतरी मंत्र का 21 बार जाब करें, इससे आपको ऐसे सपन की असुदा टल जाएगी, थैंक्स फोर वाचिंग दिस वीडियो,